नमस्कार, राजनीतिक खबरों के सबसे दिलचस्प ठिकाने में मैं Rupesh Mishra आप सभी का स्वागत करता हूं। हमें तो अपनों ने लूटा, गैरों में कहां दम था। जी हां, सचिन पायलट भी हो सकता है इस समय इन्हीं पंक्तियों को सुन रहे हों और गुनगुना रहे हों, क्योंकि जिस प्रकार से राजस्थान का मौजूदा सियासी परिदृश्य घटित हुआ वो वाकई कुछ इन्हीं पंक्तियों के इर्द गिर्द घूमता रहा। लेकिन यहां पर बड़ा सवाल ये खड़ा हो रहा है और जो बड़ी जानकारी सामने निकल कर आ रही है वो ये है कि सचिन पायलट अब बेवफाई करने वालों की लिस्ट तैयार कर रहे हैं और माना जा रहा है कि आला कमान के समक्ष जब पायलट ने उनकी पैरवी की थी पहले, तो अब उन्हीं का नाम कटवाने के लिए पायलट आला कमान के समक्ष अड़ेंगे। लिहाजा कहा जा रहा है कि चार ऐसे मंत्री हैं जिनका पत्ता साफ कर देने पर पायलट आमदा है। अब यहां पर बड़ा सवाल यह खड़ा होता है कि क्या पायलट ऐसा कर पाएंगे या फिर हालात जस के तस बने हुए। देखिए सबसे पहले हमारी एक खास रिपोर्ट।
ये जंग सियासत है साहेब, आज जो अपना है कल वो पराया भी हो सकता है, और अपनों के पराया होने का सितम भला पायलट से बेहतर कौन बता सकता है। लेकिन इसी बीच खबर है कि अब पायलट अपने भूतपूर्व करीबियों का हिसाब करने की रणनीति बनाने में जुट गए हैं। गौरतलब है कि कई माननीय ऐसे थे जिन्हें पायलट का साया कहा जाता था, लेकिन जब पायलट राजस्थान के सियासी बीहड़ के बागी बने तो पायलट की परछाई बने रहने वाले कई विधायकों ने ही मुंह फेर लिया और गहलोत सरकार के साथ चले गए। लिहाजा जानकार बताते हैं कि पायलट अब अपने भूतपूर्व साथियों को सबक सिखाने की रणनीति में जुट गए हैं और इसी के चलते अब राज्य में सियासी संकट टलने के बाद जयपुर, कोटा और अजमेर संभाग के चार मंत्रियों के पद पर संकट मंडराता नजर आ रहा है। इनमें दो जनों को पायलट की अनुशंसा पर मंत्री बनाया गया था, जबकि दो ने सियासी संकट के दौरान खुली बयानबाजी कर पायलट से दुश्मनी मोल ले ली। अब इन चारों को लेकर गहलोत और पायलट खेमा फिर आमने सामने होने को कमर कस चुका है। दरअसल पेच ये फंस चुका है कि गहलोत गुट इन चारों मंत्रियों के पक्ष में खड़ा है, जबकि पायलट खेमा इन्हें हटाने की मांग पर अड़ा है। सूत्र बताते हैं कि अगर इन्हें नहीं हटाया गया तो विभाग तो जरूर ही बदले जाएंगे।
इसी बीच पायलट आज पहली बार प्रदेश कांग्रेस के मुखिया का पद गंवाने के बाद कांग्रेस दफ्तर पहुंचे और कहा कि हम किसी पद पर हो या ना हो मायने नहीं रखता, लेकिन लोगों के साथ अटूट संबंध होने चाहिए।
लोगों से, मतदाताओं से, नागरिकों से एक अटूट संबंध बनाकर रखें, वही राजनीति की नींव होती है। हम किसी पद पर हों ना हों, सत्ता में हों, संगठन में हों, लेकिन लोगों के साथ एक अटूट और एक जज्बाती जो संबंध है वो बना रखना चाहिए।
साथ ही पायलट ने यह भी कहा कि हमारी जो भी समस्याएं थी कमेटी को बता दी गई हैं, कमेटी जल्द उनका समाधान करेगी, उस पर ज्यादा आकलन लगाने की जरूरत नहीं है।
बहुत ज़्यादा आकलन लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो होगा बढ़िया होगा, सबको साथ लेकर होगा। मैंने कल भी कहा था, जो भी निर्णय लिए जाएंगे सबका उसमें कंट्रीब्यूशन हो, सबकी भागीदारी हो, सबके समन्वय के साथ काम हो, क्योंकि तीन साल के बाद दोबारा चुनाव जनता के बीच हमको लड़ने जाना है। अपने वादे पूरे होंगे, जनता की कसौटी पे खरा उतरेंगे, तभी पुनः कांग्रेस की सरकार चुनकर दोबारा वापस आएगी।
आपको बता दें कि इसी बीच खबर है कि आला कमान की ओर से बनाई गई तीन सदस्यीय समिति पच्चीस अगस्त को जयपुर आ सकती है और यहां पायलट कैंप के उन्नीस असंतुष्ट विधायकों से वन टू वन चर्चा करेगी। सूत्रों का कहना है कि तीन सदस्यीय समिति पायलट कैंप की शिकायतों को विस्तार से सुनने के बाद रिपोर्ट कांग्रेस अध्यक्ष Sonia Gandhi के पास भेजेगी, जिसके बाद कांग्रेस अध्यक्ष उनकी समस्याओं और मांगों का जल्द निस्तारण करेंगी। खैर, इसी बीच ये देखना बेहद दिलचस्प होगा कि दो दिलों में जम चुकी बर्फ आखिर कब तक पिघलती है। Bureau report, the fact India.
तो देखिए आपने हमारी खास रिपोर्ट कि कैसे सचिन पायलट इन दिनों एक जिस प्रकार से उनकी जो रणनीति है, जब वो कैंप बनाकर रह रहे थे, जिस प्रकार से तमाम अपने उन्नीस वफादारों के साथ उन्होंने जो व्यूह रचना तैयार की है, अब उसके क्रियान्वयन में वो पूरी तरीके से जुट गए हैं। और आज पायलट ने मीडिया से मुखातिब हुए होते हुए दो से तीन बार जो समिति बनाई गई है आला कमान का, उसका जिक्र किया और कहा कि अब जो भी गिले शिकवे या जो भी उनकी शिकायत है वो अब इस टीम पर छोड़ देना चाहिए, या यूं समझ लीजिए कि अब सचिन पायलट ने पूर्ण रूप से Sonia Gandhi पर हर चीजें छोड़ दी है। खैर, यहाँ पे देखना यह होगा कि सुलह का रास्ता कैसे निकल पाता है, या सुलह स्थायी हो पाती है या फिर ये अस्थायी युद्ध विराम है। दोस्तों, कल फिर हाजिर होंगे सियासत की एक दिलचस्प खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।